हलो एव्रिवान आप सभी का स्वागत है भई मैगनेट ब्रेंज के शांदार यूड्यूब चैनल पर जहाँ पर हम सभी लोग हमारी पूरी टीम मैगनेट ब्रेंज की टीम आपको प्रोवाइड करती है के ट्वेल यानि की किंडर गार्डन से क्लास 12 तक के हमारे CBSC बोर्ड इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को सारे सब्जेक्स की पूरी पूरी 100% free of cost high quality education और हम जो आपको पढ़ाते हैं वो वीडियो के फॉर्म में पढ़ाते हैं वीडियो जो आपको प्रोवाइड करते हैं उनमें होता है in-depth explanation जिनकी मदद से आप अपना हर subject का पूरा syllabus पूरा course पढ़के complete कर सकते हो timely और बन सकते हो भाई अपने subject के master हिंदी मीडियम के students जो class 6 से 12, UP board, MP board, अपना राजिस्थान board, बिहार board और देली board अगर आप इन 5 state board से पढ़ाई कर रहे हैं और हिंदी मीडियम में है तो जाएए Magnet Brains के हिंदी मीडियम YouTube चानल पर उसको subscribe कर लो क्योंकि वहाँ पर हिंदी मीडियम की पूरी teaching staff, पूरी team आपको यानि हिंदी मीडियम के प्यारे बच्चों को high quality educational videos provide करा रहे हैं and regular basis पर तो हिंदी मीडियम का बच्चा हो या English मीडियम का बच्चा हो हमारे लिए यानि Magnet Brains के लिए दोनों ही बहुत important है हम दोनों ही segments के लिए पूरा-पूरा 100% free of cost high quality education provide करा रहे हैं इसी के साथ अगर हम बात कर लें बिटा notes की तो आप notes डाउनलोड कर सकते हैं किसी भी subject के आपकी जो requirement हो उस subject के आप notes डाउनलोड कर लो 6th to 12th class के सारे subjects के notes हमारे पास मौझूद है Hindi, Medium, English, Medium बोथ डाउनलोड करने के लिए हमारी website और application पर आप जा सकते हैं website है www.magnetbrains.com this site zishan your maths mentor आप सभी का स्वागत करता हूँ आज इस वीडियो में हम जानेंगे बिटा triple angle formula sir हम trigonometric functions पढ़ रहे हैं अगर आपने ध्यान दिया हो तो इस वीडियो session के जस्ट पहले जस्ट पीछे वाला जो वीडियो आयता है that was multiple angle formula या हम double angle formula भी कह सकते हैं multiple angle formula या double angle formula मतलब हमने सीखा है sin x तो हमने previous वाले वीडियो में सीखा sin 2 x हमने सीखा है sin theta तो previous वीडियो में हमने पढ़ा है sin 2 theta है ना तो sin 2 theta cos 2 theta 10 2 theta क्या होता है हम पढ़ चुके हैं sir अभी जो हम चीजें देखने वाले हैं triple angle formula हम formula देखेंगे कि किस चीज का क्या formula होता है और उनका proof देखेंगे बस इसके लावा इस session में इस वीडियो में कुछ नहीं देखेंगे कोशिश करूँगा कि 30 minutes में ये session complete हो जाए चलिए शुरू करते हैं दोस्त है न तो ये रहा बेटा हमारे वो formula जिनको हमें learn करना है दिमाग में feed करना है कि sin 3 theta क्या होता है cos 3 theta क्या होता है 10 3 theta क्या होता है ये formula है बेटा अब जरूरी नहीं है थीटा हो हो सकता sin 3 a आ जाए हो सकता cos 3 a आ जाए 10 3 a आ जाए तो theta is simply a denotion एक angle का denotion है इसकी जगा x भी लिखकर आ सकता है बस आपको ये याद रखना है triple angle है तीन गुना है angle का देखो क्या लिखका है triple angle तो sir अगर मैं बच्चा यहाँ पर लिख दू sin theta अगर मैं लिख दू sin theta तो इसका 3 गुना क्या होगा इस angle का sir इसका 3 गुना होगा 3 theta तो बेटा इसी का तो formula अपन को जानना है कि sin 3 theta का formula क्या होता और कैसे आता है समझ गए तो बेटा जी sin 3 theta cos 3 theta 3 3 theta यह formula रहे अभी हम एक एक करके इन 3ों को देखते हैं और समझते हैं तीनों के proof ठीक है चलो देख लो बेटा बेटा यहाँ पर सबसे पहला formula है sin 3 theta देखो sin 3 theta का formula तो याद हो जाएगा 3 sin theta minus 4 sin cube theta easy है 3 sin theta minus 4 sin cube theta पर यह आएगा कैसे what is the process इसको लाएंगे कैसे इसका proof बताओ कभी-कभी इसका proof भी पूछ लिया जाता है तो बेटा इसके proof के लिए आपको दो चीजे याद रखनी है क्या सर सबसे पहले आपको यहाँ पर ध्यान दीजेगा सबसे पहले आपको यहाँ पर sin मैं लिख दूँ बेटा sin 2A का फॉर्मला याद होना चाहिए जो होता है मेरे प्यारे बच्चे 2 sin A cos A 2 sin A cos A यह होता है sin 2A का फॉर्मला ठीक है सर है ना अब तो मच्छे से देखोगे तो यहाँ double angle है 2A है 2A को हमने sin A cos A में convert कर दिया है ना तो एक फॉर्मला तो आपको इसके प्रूफ के लिए याद होना चाहिए और दूसरा फॉर्मला जो आपको याद होना चाहिए बेटा जी वो है ध्यान से सुनिएगा yellow color से लिख लेते हैं वो ज़्यादा सही लगेगा sin ध्यान से सुनना बेटा प्लस कॉस ए साइन बी कॉस ए साइन बी ठीक है यह फॉर्मला होता है बस यह दोनों अगर आपको याद है तो आप इसका प्रूफ आराम से अच्छे से पिलकुल शिद्दत के साथ कर सकोगे अब अपन देखते हैं sin 3 theta कैसे आ सकता है यह अच्छा सुनो मैं फिर बोल रहा हूँ जरूरी नहीं है यह theta हो जरूरी नहीं है यह theta हो जरूरी नहीं है यह theta हो इसकी जगा ए भी लिखकर आ सकता है a b x कुछ भी हो तो मैं बस फोकस करना है तीन गुना एंगल का 3 times अगर मैं लिख दूं sin a sin a का 3 को नहीं होगा sin 3 sin 3 बस इतनी सी बात है तो 3 theta और 3a कोई अलग अलग चीज़ थोड़ी नहीं सेम चीज़ है बस denotion है वो तो denote करने के लिए यूज हो रहा है ठीक है तो सर जी अपन को यह प्रूफ करना है चलो start करते है ठीक है let us get started ठीक है सर start करते है देखो हमें देखना है sin 3a is equal to 3 sin a है ना sin a लिख रहा हूँ बेटा मैं है इसको a लिख रहा हूँ ठीक है तो यह हमें प्रूफ करना है सर 3 sin a minus 4 sin cube a 3 sin a ठीक है सर minus 4 sin cube a clear यह प्रूफ करना है बहुत छोटी सी चीज है बेटा आपको tension नहीं लेनी है सबसे पहले तो आपको एक चीज देखनी है कि sin 3a जो lhs है उसको हम कैसे break कर सकते है how can we break it तो सर हम इसको break कर सकते है साइन 3a को we can write बेटा जी sin a plus 2a sin a plus 2a क्या सर साइन a plus 2a sin a plus 2a या 2a plus a आपकी इच्छा है जो आपको लिखना हो ठीक है सर clear है बिलकुल clear है सर देखते जाना अब अब अपन ने क्या करना है अपन को इसको सोचना है थोड़ा सा analyze करना है सर यह तो sin a plus b का formula बन रहा है इसको अगर मैंने a को a ही मान लिया और इसको मैंने b मान लिया तो यार बच्चा यह तो sin a plus b का formula बन रहा है सर हाँ यार और sin a plus b का formula यह होता है लिखो यार जल्दी से लिखो चलो सुच सर लिखते हैं, let us write it down ठीक है, तो यह हो जाएगा sin A cos B cos B, बेटा B 2 A है ध्यान देना sin A cos B, sin A cos B यह है cos B, ठीक है B plus, plus cos A cos A sin B, B बोले तो यह है सर, ठीक है है न, done है बिलकुल done है, देखो sin A cos B cos A, sin B कोई दिक्कत, नो दिक्कत सर clear cut समझ में आ रही है बात, बिलकुल आ रही है सर बात समझ में next, आगे बढ़ते हैं तो हम एक चीज़ देखो, sin 3 है में, sin, sin, sin आ रहा बस, cos कहीं नहीं है, तो यह cos अपना हटाएंगे अभी, don't worry, अपन हटाएंगे अभी, ठीक है सर, अब बात समझना मेरी, देखो, sin A को हमने sin A रहने दिया, ठीक है सर, sin A को हमने sin A रहने दिया, into, cos 2 A के हमको 3 formula याद है, अगर आपको याद हो, previous वीडियो में मैंने आपको बताया है, पहला होता है, cos square A minus sin square A, पहला तो यह होता है, है ना, दूसरा होता है मेरे प्यारे, 2 cos square A minus 1, 2 cos square A minus 1, और तीसरा होता है, मेरे प्यारे बच्चे, 1 minus 2 sin square A, और बेटा यहां हम यह वाला formula यूज़ करेंगे, यह तीसरा वाला, क्यों करेंगे, चार formula होते हैं वैसे इसके, वो वाला क्यों करेंगे, क्योंकि बेटा हमें सब sin में चाहिए, तो sin 2 A का formula यह तो sin और cos दोनों आ रहा, cos तो हमें चाहिए नहीं है, इसमें तो cos ही cos आ रहा हमें, cos नहीं चाहिए, cos 2 A को sin में करना है, तो यह आएगा, तो बेटा, यहां हम लिखेंगे, 1 minus 2 sin square A, 1 minus 2 sin square A plus, done है, हाँ सर, बिलकुल done है, cos A को फिलहाल cos A लिखो, ठीक है सर, cos A को फिलहाल हमने cos A लिखा, done है, बिलकुल done है, अच्छा, sin 2 A को हम लिख सकते हैं, बेटा, sin 2 A को 2 sin A, cos A, 2 sin A, cos A, पक्की बात, हाँ सर, 100% पक्की बात, ठीक है, multiply करो, बस खताब आने वाला है, बेटा सर, multiply करो, sin A into 1 बेटा जी, sin A minus, sin A into this, 2 sin cube A, 2 sin cube A, ठीक है सी, cos A into cos A, यह पूरा multiply हो जाएगा, plus का 2 sin A, cos square A, 2 sin A, cos square A, cos A into cos A, cos square A, अब cos square A का value अपन को पता है, याद करो, sin square A plus cos square A is equal to 1, cos square A हमें हटाना है, 1 minus sin square A, cos square A की जगा हम क्या लिख सकते हैं, 1 minus sin square A, तो सर जी दियान से सुनना, बेटा, इसको लिखा हमने sin A, वैसा ही as it is, ठीक है, sin A minus 2 sin cube A, plus 2 sin A, ठीक है, 2 sin A, ठीक है, बस बेटा जी, यहाँ पर मैं yellow color से cos square A को हटाऊँगा, क्योंकि मुझे cos चाहिए ही नहीं है, सब sin में है, तो इसको भी अपन लिख देंगे, 1 minus sin square A, cos square A की जगा, 1 minus sin square A हो गया, 2 sin A, अब फिर से जाएगा, इसके multiply होगा बेटा अंदर, तो क्या बनाएगा, जल्दी से देखू, बस हो गया बेटा, खता में, sin A minus 2 sin cube A, plus 2 sin A into 1, 2 sin A, plus 2 sin A into sin square A, minus का 2 sin cube A, minus का 2 sin cube A, पक्की बात है, हाँ सर, बिल्कुल पक्की बात है, अब sin A और 2 sin A, सर, 3 sin A हो गया, ठीक है, 3 sin A, minus का 2 sin cube A, minus का 2 sin cube A, कितने हो गए, minus का 4 sin cube A, minus का 4 sin cube A, यही तो formula है, बिटा, sin 3 A का, यही तो formula है, sin 3 A का, देखो, 3 sin A, 3 sin A, minus 4 sin cube A, हाँ, आ गया, लो भी, आ गया, ठीक है, डन है, यह सर, डन है, चलो भईया, तो आनी चाहिए, tensor, आगे चलते हैं, moving on to next, cos 3 A का formula होता भीटा, 4 cos cube A, minus 3 sin A, अब मेरे मुझे A निकल रहा बार-बार, क्योंकि मुझे A में याद है, theta बार-बार, theta बोलता हूँ ना, तो जबान लडखड़ा जाती है, theta, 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 तो A बोल दूँगा, ठीक है, तो बेटा जी, यहाँ पर हमको प्रूफ करना है, cos 3 A, 3 theta की जगा मैं 3 A लिख लेता हूँ, is equal to 4 cos cube A, theta की जगा A, minus 3 cos A, theta नहीं, 3 cos A, clear है, हाँ sir, cos 3 theta के लिए, जो जो चीज़े use होंगे, जो formula use होंगे, अपन side में लिखते जाएंगे, ठीक है, start करते हैं, कैसे आता है sir, sir, cos 3 A कैसे आता है, cos 3 A का ये formula कैसे आता है, जैसे sine 3 A का निकालाना बिल्कुल वैसे, क्या करें, sine में अपने A, plus 2 A लिखा था, याद है 3 A को A, plus 2 A लिख दिया था, इसको भी A, plus 2 A लिख सकते हैं, बिल्कुल वही चीज़ है sir, तो क्या लिखेंगे बिटा यहाँ, हम cos 3 A को लिख सकते हैं, cos A, plus 2 A, अब थोड़ी सी अगर तुमारी नजर तेज हो, तो यह बन गया, cos A, plus B, है न, तो यह याद आना चाहिए, आपको, cos, मैं ब्रैकेट में लिख दे रहा हूँ, cos A, plus B की बात हो गई है, है न, यह B हो गया, तो सर, क्या हैगा, अंसर, क्या हैगा, सर जी, अगर आप ध्यान दें, तो cos A, plus B होता है, cos A, cos B, cos A, cos B, minus sin A, sin B, यह होता है, फॉर्मला, cos A, plus B, cos A, plus इसको B मान लो, ठीक है सर, तो यह क्या देगा अपन को ध्यान से सुनो, तो सर, यह देगा अपन को, cos A, cos B, विटा, यह है B, ठीक है, cos A, cos B, ठीक है सर, minus sin A, sin B, minus sin A, sin B, B कौन है भीया, B 2A है, B की जगा 2A लिखा हुआ है, ठीक है, 2A, cos A, cos B, minus sin A, sin B, ठीक है, सर, अच्छे देगा अपन को पूरे, विटा, cos चाहिए, बस, cos Q, cos, हमें साइन की ज़रूरती नहीं, cos, cos, ठीक है, इन दोनों को अटाना पड़ेगा, ठीक है, सर, कैसे अटाएंगे, ध्यान से देखना बिटा, जी सर, देखते जाओ, इसको अपन यहां रख लेते हैं, ठीक है, पहला तो यह use होगा अपना, यह use हो गया, ठीक है, सुनो, मेरी बात ध्यान से सुनो, जी सर, cos A, लिखो, सेम लिखो, ठीक है सर, इसको अभी change मत करना, क्योंकि change कर भी नहीं सकते, अब सोचो, cos 2 A के तीन फॉर्मले हैं, वैसे चार फॉर्मले हैं, कौन सा लगेगा, ध्यान से सुनो, दिमाग में यह रखो, कि हमें सिर्फ cos cos चाहिए, सिर्फ cos चाहिए, अब cos 2 A के या cos 2 थीटा के चार फॉर्मले हैं, कौन कौन से, बिटा सबसे पहला है, cos square थीटा, सबसे पहला तो यही है, जो प्रूफ में भी यही आता है, दूसरा है बिटा जी, 2 cos square थीटा माइनस 1, अपन यह वाला ही यूज़ करेंगे, तीसरा है 1 माइनस 2 sin square थीटा, चोथा है 1 माइनस 10 square थीटा पॉन 1 plus 10 square थीटा, ठीक है, ठीक है सर, तो चोथा मैं लिख नहीं रहा हूँ, उसकी बहुत ही कम यूज़ होती है, लेकिन याद होना चाहिए, बिटा हम यहाँ पर यह वाला formula लगाएंगे, अब ऐसा क्यों सर, आपको पता कैसे चला कि यह वाल ठीक है, माइनस 1, ठीक है, माइनस, sin A को as it is लिख दो, sin A से बिलकुल भी छेड़ा खानी मत करना, छेड़ा खानी मत करना, ठीक है सर, अब यहाँ sin A जो है, इसकी sin 2 है, sin 2 A का formula 2 sin A cos A, 2 sin A cos A, done sir, perfectly fine, खताम हो रहा है बेटा, खताम हो रहा है, tension न लो, ठीक है सर, multiply करो अंदर सर, इसको अंदर multiply करो, cos A और cos square A, cos cube A हो जाएगा, 2 cos cube A, 2 cos cube A, ठीक है सर, cos A into 1, minus का cos A, ठीक है सर, minus sin into this, यह तीनों multiply में, this, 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 तो पिटा, यह minus का 2, sin A into sin A, sin square A, cos A, यह हो गया, done है, बिलकुल done है, सुनते या न, जी सर, बात समझो, हमारे target is cos में, तो पिटा, यह भी cos में, यह जो sin square A, यह क्या कर रहा है, इसको cos में बनाओ, आराम से बन जाएगा सर, 1 minus cos square A, इसकी जगा हम क्या लिख सकते हैं, 1 minus cos square A, ठीक है, हाँ सर, और 2 cos A यहाँ है, तो इसको आगे लिख देंगे, 2 cos A आगे लिख दिया, done A sir, बिल्कुल done A, minus लगा, minus लगा दिया, ठीक है, as it is लिख देंगे अपन, 2 cos cube A, ठीक है, 2 cos cube A, minus cos A, done, बिल्कुल done sir, ठीक है, done, कोई दिक्कत, नो दिक्कत sir, बिटा, minus का cos 2 A अंदर multiply करो, answer आ गया, बस खतम, यह आ गया पिटा, यह आ जाएगा formula, ठीक है, तो 2 cos cube A, minus cos A, minus का 2 cos A into 1, minus का 2 cos A, minus का 2 cos A into minus का cos square A, plus का 2 cos cube A, plus का 2 और cos cube A हो जाएगा, साब cos में हो गए, खतम, add और separate कर दो, 2 cos cube A, और plus का 2 cos cube A, दोनों 4 cos cube A हो गए, 4 cos cube A, minus का cos A, minus का 2 cos A, minus का 3 cos A हो गया, minus का 3 cos A, अरे बच्चा, यह का है का formula बना, यह बना cos 3 A का formula, है ना, cos A plus 2 A, क्या है, cos 3 A है, सर, लो भी, done, तो यह formula बने जाए, 4 cos cube A, minus 3 cos A, that's it, चल दें, 10 3 A का formula देखने, बिटा, है न, 10 3 A, इनकी practice क्यों कर रहे है, सर, हम इसका proof तो आता नहीं है, exam में, practice क्यों कर रहे है, बिटा, पता होना चाहिए, कि cos 3 theta, यह cos 3 A का formula, यह A कैसे रहा है, सर, यह आ रहा है, cos A plus 2 A, यानि A plus B के format में खोल दिया, उसको solve कर रहे है, cos ही cos में convert कर रहे है, इसको cos में, यह भी cos में, 2 cos square A minus 1, इसको रहने तो इसको भी और इसको फिर change करा, sign into sign, sign square A, उसको भी cos में कर दिया, 1 minus cos square A, साब cos में हो गए, solve कर answer आ गया, कितना आसान है, कोई tough नहीं है, चलते हैं बेटा, 10 की तरफ, चलते हैं बेटा, 10 की तरफ, तो यह रहा हमारा 10 3 A का formula, 10 3 A is equal to 3 10 A minus 10 cube upon 1 minus 2 10 square A, ठीक है, 3 10 square A, sorry, 2 निकल गया मूझ से, देखो, सुनते जाओ, सर जी हमारा formula जो 10 3 A का होता है, 10 3 theta, यह 10 3 A, क्या होता है सर, theta की जगा A लिख रहा हूं ठीक है, तो यह होता है बेटा, 3 10 A, यहीं 3 10 theta, minus 10 cube A, 10 cube A, ठीक है सर, upon 1 minus 3 10 square A, upon 1 minus 3 10 square A, यह, यह formula, यह याद करना है बेटा, मैं सच्ची बता रहा हूं, याद करना है, और मैं ऐसा teacher नहीं हूं जो तुमसे बोलूँगा, अरे maths में क्या याद करना है, यार, maths में तो सब सम जाता है, हाँ समझा जाता है, पर formula तो याद करने पढ़ेंगे, formula तो याद करोगे, triangle का area क्या होता है, half into base into height, और क्या होता है, under root S, S minus A, S minus B, S minus C, here on formula, और क्या होता है, determinant से भी निकल जाता है, sir, 1 by 2 bracket X1 by 2 minus Y3 plus X2, Y3 minus Y1 plus X3, Y1 minus Y2, यह क्या है, यह पूरा determinant का triangle का area निकाल formula यह सब क्या, याद ही तो है, यार, रटे ही तो है, learn करने पढ़ेंगे formula, ठीक है, सच्चाई को अपनाओ, के formula और चीजें हमें रटनी पढ़ती है, learn करनी पढ़ती है, समझ के, समझो, और learn भी करो, ऐसा नहीं, यह सब रट रहे, रट लिया apply करनी पार है, तो उसको भी को पेटा शगल चेंज करो पहले, 10, 3A का शगल चेंज कर दिया, हमने कैसा, सर इसको लिख दिया, हमने 10A प्लस 2A, 3A को मैंने लिख दिया, A प्लस 2A, ठीक है सर, ठीक है, done, 2A प्लस A भी लिख सकते है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, अब सर, यहां यह बन रहे, 10A प्लस B यह बन रहे, 10A प्लस B, है ना, तो 10A प्लस B क्या होता है, सर, देखो, ध्यान से देखो बेटा, 10A प्लस B, compound angle formula याद है ना, मैंने पढ़ाए हैं तुमको, सर, यह क्या होता है, यह होता है, सर, 10A प्लस 10B, 10A प्लस 10B upon 1 minus, upon 1 minus 10A into 10B, सर जी, यह है formula, ठीक है, done, तो A और B को तो दोड़ा सा analyze करो, A की जगा A है, B की जगा 2A है, तो B की जगा 2A लिखेंगे, यहाँ 2A और यहाँ 2A, ठीक है, done, सर, चलो start करते हैं, 10A प्लस 10B, 10A प्लस B, 10A प्लस 10B, यह आ जाएगा बेटा, 10B की जगा, ठीक है, यह B है, ठीक है, ठीक है, सर, upon 1 minus 10A, 10B, upon 1 minus 10A, 10B, 10 10B का मतलब वेटा, 2A, done है क्या, हाँ सर, बिलकुल done है, अब सुनो मेरी बात, 10 2A का formula याद होना चाहिए, हाँ सर, बिलकुल, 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 याद है सर, कोई दिक्कत नहीं, यह जैसे यह याद है, ऐसी 10 2A का formula याद है, 10 2A का तो एक ही formula याद कराया है, मैंने आप को याद करो previous वीडियो में two ten upon one minus two ten upon one minus ten square ठीक है सर जी learn कर लो बिलकुल दिमाग में set कर लो बार बार पड़ो solve करो लिखो जो करना है करो washroom में लगा लो यह लिख के याद होना चाहिए लेकर याद करो जरूरी है याद करना ठीक है डन सर तो सर जी यह क्या चल रहा है यह ten three a के equal में चल रहा है जो कुछ चल रहा है ठीक है ten a को ten a लिखो इसको अभी बिलकुल भी छेड़ो मत ठीक है plus ten two a की जगा हमने यह लिख दिया two ten a upon one minus ten square ठीक है सर ठीक है सको bracket में लिख दो done upon upon अरे सही हो जा भाई ठीक है upon one minus ten a की जगा ten a बिटा जी ठीक है सर into ten two a इसकी जगा यही लिख दो जो ten two a का फॉर्मला है ठीक है सर two ten a upon one minus ten square ठीक है done yes sir done कोई दिक्कत नहीं कोई समस्चा नहीं ठीक है ठीक है थोड़ा देख समल के solve करना क्योंकि हो सकता है तुमसे गलतियां करवा देए सर इसके नीचे अपन को upon one लगाना पड़ेगा इसके नीचे भी अपन को upon one लगाना पड़ेगा यह तो multiply ठीक है multiple में ठीक है ध्यान से करना बेटा जी बच्चों यह हो गया अब प्रॉपर फ्रैक्शन की तरह लिखें गाना अच्छे से तमीज से थैंड ए अपन one ठीक है यह एक फ्रैक्शन होगया प्लस ठीक है 210 A 210 A upon 1-10 square ठीक है 1-10 square a भ्रैकेट close ठीक है डन है सर बिलकुल डन है है ना बिलकुल डन है अपन यह अपन होगया अब समझना बात को मेरी ध्यान से सर यह अपन कर दी अपन ने 1 को मैंने लिखा one upon one minus ठीक है 10 a and 2 10 multiply में तो यह 2 10 square a हो जाएगा है सर बिल्बल सही बात है 2 10 square a हो जाएगा upon 1 minus 10 square a है ना बिल्बल सही सर 1 minus 10 square a इसको bracket में लिखो तो ज़ादा खुब शूरत लगेगा अब LCM LCM खेल जाओ कीसे खेलेंगे LCM LCM सर बड़ा आराम से, यहां लेकर रहा हूं में, ठीक है, दन, तो इसका और इसका LCM 1-10² A आएगा सर, बिलकुल 1-10² A LCM आगे, पर्फेक्ट बात है सर, बिलकुल सही बात है, है ना, ऊपर क्या आएगा सर, ध्यान से सुनो, 1 और 1-10² A, इन दोनों का LCM यही आया, अब यह इस से multiply होगा, 1 इस से, तो यह जब इस से multiply होगा, तो यह होगा 10 A into 1-10² A, 10 A into 1-10² A, मज़ा आएगा यह करने में, और 1 का multiply 2-10 A में होगा, तो प्लस का 2-10 A, done है सर जी, बिल्कुल done है, upon, ठीक है, अब upon लगाया, अब बिटा नीचे भी होगा, 1 upon 1 और दिस अब, तो यार 1 का और इसका LCM 1-10² A होगा, बिल्कुल होगा सर, तो यहाँ पर भी अपने ऐसे लगाया, और नीचे लिखा 1-10² A LCM आया सर, ठीक है, अब यह वाला part 1 से और 1 multiply से, तो 1 का multiply 1-10² A से होगा, तो यही होगा, यह ना, यह 1 से multiply, 1 का minus 2 10² A, minus 2 10² A, सर यह और यह कट गाया, बिल्कुल सेम सेम है, numerator upon denominator, numerator upon denominator, perfect है सर, इसका multiply करो दोस्त अंदर, ठीक है सर, multiply करते है, ठीक है, तो यह क्या हैगा, 10 into 1, 10 A, minus, 10 A into 10² A, तो यह 10 cube A हो जाएगा, ठीक है, और plus का 2 10 A, plus का 2 10 A, खतम, आने वाला है बिटा, upon, upon, one minus 10 square A, minus 10 square A, one minus 10 square A, one minus 10 square A, two 10 square A, three 10 square A हो जाएगा, one minus three 10 square A, ठीक है सर, बिटा, 10 A और two 10 A add हो जाएगा, three 10 A बन जाएगा, क्या बनेगा, बिटा जी, यह यह बन जाएगा, three 10 A, three 10 A, minus 10 cube A, minus 10 cube A, upon, one minus three 10 square A, one minus three 10 square A, बिटा, यही तो अपना answer है, यही तो अपना answer है, दोस्त, लो भई हो गया complete, यही तो answer है, यही तो है, जो है formula, लो भई है, खतम, यार यह minus का आएगा न, one minus three 10 square A, खतम हो गया, that's it, ठीक है, done sir, complete है, बिल्कुल complete है, I hope आपको यह पूरी तरह से सारे के सारे proof समझ में आ गए होंगे, ठीक है, done sir, तो कुछ नहीं करना है, आपको simply, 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 sin 3 A का formula याद करना है, या sin 3 theta कह सकते हो, आप यह formula याद करना है, 3 sin A, 3 sin A, A की जगा मैं theta लिख दे रहा हूं, मैं पढ़ूंगा तो A, मैं पढ़ता A हूं, पर लिखता वही चीज़ हूं जो दिया होता है, 3 sin A minus 4 sin cube A, 4 sin cube A, theta A लिख यह हो गया, sin 3 A का formula, है ना, यानि triple angle formula, cos 3 A क्या होगा सर जी, cos 3 A, cos 3 होगा बिटा, 4 cos cube A, 4 cos cube A, minus 3 cos A, minus 3 cos A, और 10 का क्या होगा दोस्त, 10 3 A का formula, 10 3 A, 10 triple A, A या theta, सर होगा, 3 tan A, minus, 3 tan A, minus, 10 cube A, 10 cube A, upon 1 minus 3 tan square A, upon 1 minus 3 tan square A, कैसे प्रूफ करते हैं, simple है सर, अपने अभी देखा, 3 theta को, 2 theta plus theta, या theta plus 2 theta करके solve कर दो, 3 theta को, theta plus 2 theta, 3 theta को theta plus 2 theta, solve करते जाओ, answer आता जाएगा, है ना, properties याद होनी चाहिए, ठीक है, clear है, yes sir, बिल्कुल clear है, done, बिल्कुल done sir, चलो भईया, यहाँ पर अपना ये session खतम हो गया, अच्छा, एक बात और, अगर अपन चाहें, तो एक question solve करते हैं, छोटा सा, है ना, ताकि आपको application आजाए, properly कहा जाए, तो application आजाए, चलो, निकालो भईया, 10, ध्यान से सुनना, अगर मैं आपसे कहूँ, के, 12, ठीक है, 135, मैं आपसे कहूँ, 10, 135 की value निकालो, 10, 135 degree की value निकालो, ठीक है, अब आपसे ये कह दिया, तो दो तरीके हैं, क्या, एक तो ऐसे निक सकते हैं, बेटा जी, आप 10, 90 degree plus 45, एक तो ये है, ठीक है, तो इसका answer क्या हैगा बेटा, 10, 90 plus theta, minus का cot theta हो जाएगा, minus का cot theta, तो minus का 1 आजाएगा, क्या जाएगा, minus का 1, ये answer आगया, है ना, सिका चुका हूँ, लेकिन अगर मैं कहूँ, नहीं, नहीं, मुझे ऐसे नहीं, वाला formula use करोके, इस formula से आप 10, 135 की value निकालो, कैसे निकालेंगे sir, easy है, देखो कैसे निकलेगा, हमने कहा, 10, 3 into, इसको मैं लिख सकता हूँ, 45, 3 into 45, तो अब समझे कुछ, कुछ समझे, ये हो गया बेटा, अपना 10, 3A, ये A हो गया, तो इस question में हमारे पास A क्या आगया क्या गया बेटा जी, 45 degree, समझे क्या, हाँ sir, अब समझ गए है न, बिलकुल अच्छे से समझ गए, तो हमने formula लिखा, 10, 3A is equal to 3, 10A, 3, 10A minus 10 cube, 3, 10A minus 10 cube upon 1 minus 3, 10 square, हमने ये formula लिख दिया sir, ठीक है, ये ही तो formula है, लिख दिया sir, अब हमें बता है कि अगर हमने A की जगा, 45 लिख दिया, यानि 10A की जगा, 3 into A की जगा, 45 लिख दिया, तो बेटा ये 10, 135 बन जाएगा, और अगर A की जगा 45 लिखा, तो यहाँ भी A की जगा 45, 3, 1045 minus 10 cube 45 degree, है न, अपॉन A की जगा 45, अब तुम समझ गए होगा application कैसे होगी इसकी, अपॉन 1 minus 3, 10 square A, मतलब 10 square 45 degree, परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट सरी, क्या बन गया बिटा जी, ये बन गया 10, 135, 10, 135 degree, है न, तो यह होगा 3 into 1, यानि 3, minus 1 का cube, है न, 1045, 1 होता है, 1 का cube, अपॉन 1 minus 3 into 1 का square, ठीक है, तो सरी, ये क्या होगा, 3 minus 1, 3 minus 1 अपॉन 1 minus 3, 3 minus 1 क्या होगा बिटा, 2, और 1 minus 3 क्या होगा, minus 2 बिटा, डिवाइट करेंगे, minus का 1 आएगा, देखो, ये minus का 1 आगया, ये भी minus का 1 आगया, सेम आगया answer, येस सर, ऐसे हम apply करते हैं, questions में, फॉर्मिलेस को, ठीक है, तो बिटा, जल्दी से session को like कर दो, session is over, मुझे उम्मीद है कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोईशिश करी, मैंने के तीनों की proof, यानि sin 3 theta, 3 sin theta minus 4 sin cube theta, कैसे होता है, ये बता दिया मैंने, cos 3 theta, 4 cos cube theta minus 3 cos theta, कैसे होता है, ये भी proof बता दिया, और 10 3 theta का भी proof आपको बता दिया, एक question भी अपनने attempt करके देख लिया, session अगर समझ में आया हो, आपको proof अच्छे से समझ में आ गए हो, तो like जरूर करना, channel को subscribe करना, ऐसे ही magnet brains आपको provide कराता रहेगा, 100% free of cost education, to our lovely students, of class K-12, यानी की kindergarten से class 12 तक, CBS, Cboard English Medium, हम आपके सारे subjects के पूरे-पूरे syllabus को complete कराते हैं, detail में पढ़ाते हैं, so that आपके doubts कम से कम रहें, और जो रहें, उनको live classes में, doubt classes में clear कर देते हैं, इसी के साथ, बिटा, Hindi Medium के जो हमारे प्यारे students हैं, जो class 6 से class 12 की किसी भी class में पढ़ाई कर रहे हैं, UP board के हो, MP board, Bihar board, Rajasthan board या Delhi board, अगर आप इन 5 state board से belong करते हो, इन से जुड़े हुए हो, और आप चाहते हो के आपकी तयारी बहुत बढ़िया हो, आपकी पढ़ाई बहुत शांदार हो, और आप high quality education प्राप्त करना चाहते हैं, तो आईए अभी चलिए हमारे साथ Magnet Brains, Hindi Medium YouTube चानल पर subscribe कीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको हमारी पूरी टीम प्रोवाइड करा रही है, 100% high quality education और जो वीडियोज हम आपको प्रोवाइड करा रहे है, free of cost है, सारे वीडियोज प्रॉपरली प्लेलिस्ट के फॉर्माट में arranged है, आओ अपना class और subject देखकर playlist देखो, पूरी playlist बनी हुई है, बड़िया वीडियोज देखकर अपना study perfect करो, अपने result की अच्छी तैयारी करो, जल्दी मिलेंगे next video में, till then happy learning, take care, bye.